उत्तर भारत की फिल्म सिटी के नाम से मशूर नौइडा स्थित मार्वा स्टूडियो में तीन दिवस्वें चल रहे बार्वे ग्लोबल फेस्टिवल ओफ जनरलिज्म कारेक्रम के तीसरे दिन के पहले सत्र में रीजनल मीडिया इन नैशनल पॉलिटिक्स विशेप पर भारतिय संस्कृति के अनुसार दीप रज्वलन और गनेश वंधना के साथ कारेक्रम की शुर्वात हुई कारेक्रम में डॉक्टर संदीप मार्वा फ्रेस्टिवल प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट आइसी एमियाई चांसलर एएफ्टी उनिवस्टी ओफ मीडिया एंड आर कारेक्रम में उपस्तिर सभी अतिति गन को पुष्प गुष्प भेट कर उनका स्वागत किया गया डॉक्टर संदीप मार्वा फेस्टिवल प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट आइसी एमियाई चांसलर एएफ्टी उनिवस्टी ओफ मीडिया एंड आर्स ने उपस्तिर सभी योगों का शुक्रिया अदा किया और कहा रीजनल मीडिया का रोल बहुत महत्पून है कभी कभी हमारे छेत्र की खबर नेशनल मीडिया नहीं दिखाती वो खबर हमें रीजनल मीडिया से पता चलती है रीजनल मीडिया अपने छेत्र की खबरे सही तत्यों और जानकारियों के साथ दिखाती है जो जनता के लिए बहुत जरूरी है वहां मवजूदा अतितिगर्ण ने रिजनल मीडिया पर अपने अपने विचारों को साज़ा किया और वैलेंटाइन्स डे का पोस्टर रिलीज किया इसी दौरान कारिक्रम में आये अतितियों को उनके देश के क्यूजन भी चखाए गए साथ ही अतितियों ने स्कूल ओफ ऑस्पिटालिटी एंड टूरिज्म स्टूडेंट्स की रसंसा की कारिक्रम के दूसरे हॉल में केपाया रोडी ग्रेज गोजा लेंज अमबेजडर आफ वेनेजुएला मवजूद रहे जिसमें एर एंडो इनला म मेमोरिया फ्लोइंग इंटू मैमरी फिल्म की स्क्रीनिंग की गए इसी दोरान संदीप मारवा द्वारा के पाया रोडी ग्रेज गोंजा लेंज को फिल्म डॉकुमेंटरी के लिए अवार्ड ऑफ डिस्टिंशन देकर सम्मानित किया गया सभी अतितिगर्ण को डॉक्टर वेनिजुला की फिल्म को यहां पर चड़ाया इस डॉक्यूमेंटरी फिल्म को देखने के लिए फिर से एक बार देश बर और दुनिया भर से लोग यहां पहुंचे हैं हमने यहां पर वेनिजुला का भोजन भी यहां सर्व किया और उससे जो अमबेसडर साहिब यहां और देश के बड़े बड़े नामी गरामी जनलिस्ट इस पूरी सभा में भाग ले रहे थे हम लोगों ने बहतरीन तरीके से चर्चा को यहां पर चलाया और उसका आनंद सभी लोगों ने लिया आज का दिन फिर से बहुत महान है क्योंकि आज वेलेंटाइंस डे है आज ब मिनट का मौन भी रखा क्योंकि जिन फोजीयों को हमने पुलावा कि इस हादसे में खोया था उन्हें हमने आज फिर से याद किया है आने वाले थोड़ी देर में बहुत सारे और कारेकरम होने जा रहे हैं हम लोग अब थोड़ी देर में यहां नुकर नाटक देखेंगे उ काम को एक जबरदस्त फैशन शो का योजन किया गया है और उससे पहले जो सबसे महत्मून कारेकरम है आवार्ड्स का क्योंकि हमें ये कहते हूँ बड़ा हर्श होता है कि हम लोगों ने महात्मा गांदी के नाम पर एक जनलिस्टिक आवार्ड की रचना रची थी जिसका न कुछ ऐसे लोगों को भी समानित किया जा रहा है जिन लोगों ने अपने इस जनलिस्टिक के शेक्तर में महत्पून काम किये हैं ये कारेकरम थोड़ी देर में शुरू होने वाला है और मैं समझता हूँ कि आप सभी को फिर से एक बार निवेता हूँ मेरा एक्स्प्रियंस बहुत अच्छा रहा और एए एफटी में आना हमेशा से बहुत सभागिशाली समझता हूँ मैं खुद को संदीप मारवासर के साथ आना उनके साथ बैठना उनको सुनना उनको देखना ये वाकई बहुत अच्छा और सुखद रहता है और मैं मौके दूनता हूँ कि कभी आपके एफटी में कोई प्रोग्राम हो और मैं वहाँ जाओं और बच्चों से बात करूं मारवासर को सुनूं यहां की जो फीलिंग है इस इंस्ट्यूट की वह बहुत डिफेंट है बहुत पॉजिटिव है अब ने बहुत कुछ बाहर अंदर कहा है और बहुत कुछ बाहर में सिर्फ यह कहना चाहता हूं कि जो नेशनल मीडिया है वो एक परसेप्शन बनाता है देश में एक निरेट्व बनाता है सरकार उस नेरेटिव के अधार पे लोग क्या चाहते हैं उनकी पॉलसी होती है लेकिन जो सरकार की पॉलसी है वो जमीन तक कैसे पहुंची कहा तक उसका क्या है वो रिजनल मीडिया करता है वो दिखाता है च्ट जूटी खबरों को दिखाता है तो इसलिए एक बैलेंस नैशनल मीडिया और बहुत ज़्यादा जरूरी है और फॉर्चुनिटली यह बैलेंस अभी हमको नजार आता है हमारे समाज में इसको और अच्छा और बिलक्ल एकदम हाथ जोड के कहना चाहता हूं कि आप लोग जो पढ़ते हैं और अच्छे से आने चाहिए और हमारी सिक्षा पधती है वो ऐसी हो गई है कि हम ना तो आधी ना तो हम हिंदी बोल पाते हैं ना इंग्लिश बोल इसको अच्छे से समझें पहला और जितने भी मीडिया के स्ट्वेंट्स हैं हिंदी में टाइपिंग जरूर सीखेए ये मेरा मूल मंतर आप सब के लिए रहेगा अगर आप लोग हिंदी की टाइपिंग अच्छे से करना चाहते हैं करना जानते हैं यूनिकोट फॉंट में तो यकीन मानिए कि आपको अच्छी सेलरी में पहली जॉब तुर्ण मिल जाएगी हिंदी लिखना अच्छा लिखना शुद्ध लिखना ये आप लोगों के लिए एक दर्वाजा है तमाम राश्ट्रिय च्षित्री और सारे चैनलों में आने का ये काम ज़रूर करिएगा और नाशनल मीडिया के पीछ में क्या समझते हैं और लोगों को किस तरीके से उन दोलों का समझना चाहिए आप क्या बोले जाएगे बहुत ही संचिप तुम अगर मैं बताओ तो महासागर को बनाने के लिए नदियों का बड़ा योगदान है बिना नदियों के महासागर न हर राज्य में हर विष्टिक में अलग तरह की समस्या है वहां से ख़बरों का आना उसको ख़बर बनना या आगे उस पर समस्या का समधान होना वो तमाम जरूरी चीजे जो है रीजिनल मीडिया आप तक लेके जाता है तो नेसनल मुद्दे बनने से पहले रीजिनल मीडिय हैं यह कर रहे हैं सबसे पहले तो खुद को पहचा जिए ठीक है बहुत लोकल लेंग में बात कर रहा हूं कि आप खुद से किसे इंफ्लूएंस होने की जरूरत ने आपको आप खुद में आपकी जो आपकी काबियत है हो सकता है आप अच्छे से आपके आर्टिस बन सकते ह हैं और आपको सब कुछ नहीं बन सकते आप तो आपका जो एक मैसीज है जो आप